अस्सलामु अलेकूम आशीज किचन लाइफ इन और अंगाबाद में आप सबका स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं दाल तड़का बहुत ही जादे यमी बनती है बहुत लजीज बनती है तो जरूर ट्राइ करना तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हमारा जबर्दस लजी किसी दाल तड़का है कि यह सब भी आया है हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे ताकि हमाई डाल अच्छी तरह से गल जाए हमने डाल को आधे से एक घंटे तक भीगाना है पहले आप अगर डाल को इस तरह से पहले से भीगाएंगे तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो कभी भी आप डाल बनाए तो उसको आदा घं प्यास डालेंगे तो डाल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है कि हम दाल तडका बना रहे हैं तो इसका अच्छा फलेवर आता है कि हम इसमें हाफ टीस्पून जितनी मिर्ची पॉर्डर डालेंगे टेस्पून नमग या फिर टेस्ट के हिसाब से चार सीपी आने तक इसको हम पका लेंगे। डाल हमारी अच्छी तरह से गल गई है। और अच्छी तरह से घुडबी गई है। देखें इसी तरह से हमें चाहिए। अगर आपके थुड़ा und mix हुआ हो तो हैंड बीटर से उसको थोड़ा चला लें तो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी यह हमारे तड़के का समान झास हमारे तरह से उसको जार से उस जार केसी हैं को हो अ झास बाल टो झास हो तरह से उसको यह हमारे उर्ड़त तो जारा चला लेकंगल में ऑनोल areas for झाल झाल अब हम इसमें प्यास डालेंगे लसन और प्यास को हम थोड़ा लाल होने देंगे इसमें अद्रग और हरी मिर्च डालेंगे अब हम इसमें टमाटर डालेंगे अब हम इसमें हाफ टी स्पून मिर्ची पॉर्डर डालेंगे यह आपके पसंद के हिसाब से अगर आपने जो डाल में मिर्ची डाली अथनी काफी है तो आप इसमें स्किप कर सकते हैं ने तो इसमें आप डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा तो दाल में कम करके तड़के में मिर्ची डालना तड़के का अच्छा दिखाने के लिए जैसे मैं आपको बता रही हूं आप इसी तरह से बनाएं बहुत अच्छी दाल बनती जो नहीं भी खाते हैं वो भी खाने लगेंगे अब हम इसमें कोतमीर भी डाल देंगे इसको अच्छी तरह से चलाएंगे तड़का हमारा रेडी होगे अब हम इसमें डाल डालेंगे खदीजा हाथ समाल को पीछे करो पीछे करो अब हम इसको सिलो आच पे थोड़ा दम पे आने तक धक्के रख देंगे डाल हमारी रेडी हो गई है तो इसको डिशाउट करते हैं हमारी डाल तड़का बन करके तैयार है बहुत टेस्टी बनी है चली इसको सर्व करते हैं डाल तड़का जीरा राइस के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं वैसे चपाती के साथ भी बहुत अच्छी लगती है ये पराथे के साथ भी तो जरूर से ट्राइ कीजे और मेरे चैन प्लीज मेरे चैनल को सपोर्ट कीजे, मुझे कमेंट किया कीजे कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है, जादा से जादा मेरी वीडियो को शेयर कीजे, इंशालला फिर मिलूंगी, अल्ला हाफीज